रोजगार के और भी उद्धोग अभी हमने कहा है कि यहां फूट संस्क्रण खाद्य प्रसंस्क्रण की कुछ सरसों की यूनिट है सबी लोगों के लिए जो भी कोई नई फेक्टरी या नया योजना खुलना चाहेगा हमारी सरकार उसको सबसीडी भी देगी इसके साथ साथ और भी रेडिमेट गार्मेंट्स के हमारे क्लाथ के जैसे कॉटन के इंडस्ट्रियां हैं उसमें रोजगार भोत हैं जैसे अपने उज्जेन में हमने खुल वही है कि लगबक रेडिमेट गार्मेंट्स के माध्यम से प्रती मजदूर 5,000 रुप्या मैना 10 साल तक हम उसकी स भी लेका लगाना चाहेगा यह की घोष्टना में मुरना के लिए करता हूं यहां पर बड़े पेमनाय पर रोजगार मिले हम ऐसे कई सारे घटना करें और कई सारे रोजगार के नए आउसर खोजना चाह रहे हैं जिसके कारण से हमारे अपने काम धंदे चलते जलते जो अल अपनी प्रधानमंत्री के द्वारा सेना की भर्ती को लेकर करथे बड़े वयमाने पर अगनीवीर योजना प्रारंब की गई कि इस अगनीवी योजना के क्योंकि उसमें हमारे अकेले बसकी बात नहीं है संयुक राज संग और भूत सारे नियुमों के आधार पर हमको संख्या लिमिटेट रखना है तो केवल थल सेना जल सेना वायू सेना सब मिला करके इनकी संख्या अगर आपको मालू हो तो मैं आपको बताना चाहूंगा अगर संख्या है सब की प्रकार दूनिया की चुनौतियां कोई दूस्मंदेश आजाएं और हमारे अंधर देश के अंदर भी कोई प्राकरति का आब आजाएस सबी प्रकार की आब्दा से निमटने का मादड़ा रखती है ये लितीन आको जबने रखने के लिए सेवा में सेना में नया खूल लाने के लिए मानी मोदी जी ने एक अगनीवीर योजना लगू की उस अगनीवीर योजना में अकेले आपकी मत्रेश से दो लाग सेती सजार युवाओं ने अगनीवीर के लिए आविदन किया था लेकिन अगनीवीर योजना के आविदन करने के आधार पर उनकी प्रशिक्षण की जरवत भी है क्योंकि हमको मालूम है कि हमारे आज की समय में यह गणित के फीजिक्स के के केमेस्ट्री के कई से को हमारे बच्चे अगर ट्रेनिंग नहीं पाता हैं पहले से तो सब की भरती नहीं हो पाती तो हमने आज यह नई योजना लांच किये अब लगबग प्रती बेश में तीन सो साड़ घंटे का निसुलक प्रसिक्षण मतिवरेश सरकार चालू करने जा रही है जिसको आज घोशना कर रहा हो सारा पैसा सरकार उठाएगी हमारे बच्चे निसुलक कोचिंग क्लासेज जाइन करेंगे